Hello friends, once again most welcome अपने इस प्लेटफॉर्म पे मुझसे जुड़ने के लिए। आज की बात करें तो आज टेंथ ऑफ मई है, दस मई है और अपना एज ऑलवेज सेशन में लेके आ गया हूँ जिसका नाम है current affairs capsule का सेशन। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं आप लोगों से सॉरी बोलना चाहता हूँ क्योंकि पिछले दो दिन से मैं सेशन नहीं प्रोवाइड कर पाया आप लोगों को करंट अफेयर्स का, और कई सारे स्टूडेंट ने मुझे मैसेज भी किया कि सर आप Current Affairs Capsule का सेशन क्यों नहीं लेके आ रहे हो। तो मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि आ, ये मे, मेरी कुछ हेल्थ इशू है, मतलब गले में प्रॉब्लम एक्चुअली थी, जिस जिस वजह से मैं यहाँ पे चीज़ें डिस्कस नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि गले में प्रॉब्लम है तो बोलने में प्रॉब्लम है, इस वजह से फ़िलहाल अभी प्रयास किया मैंने कि आज एनी how किसी तरह आपको जो है आज का सेशन में प्रोवाइड करूँगा, जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ मैंने फ्रेम किया है, ठीक है। तो चलिए आज competitive exams के पार्ट पे जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हो सकता है, न्यूज़ हो सकता है करंट अफेयर्स के पार्ट पे, वो मैंने यहाँ पे फ्रेम किया है और मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। और स्टार्ट करने से पहले मैं ज़रूर कहना चाहूँगा आप लोगों से कि अभी तक आपने अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो इट्स माई हम्बल रिक्वेस्ट, आप सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं यहाँ पे पोस्ट करूँ, डिस्कस करूँ, वो आपको अपडेट होता रहे, ठीक है। ये मेरा सोशल प्लेटफॉर्म है, अगर बात करें तो टेलीग्राम चैनल का, यहाँ पर आप मुझसे जुड़ सकते हैं पीडीएफ के लिए, ठीक है। डेली बेसिस पे जो भी चीज़ें डिस्कस करता हूँ मैं मैं यहाँ पे पीडीएफ प्रोवाइड कर देता हूँ, ठीक है। देखिए थोड़ा स्लो बोलूँगा क्योंकि प्रॉब्लम है इस वजह से। चलिए फ़िलहाल शुरू करते हैं आज का न्यूज़। देखिए फर्स्ट न्यूज़ निकल के आ रहा है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से आर्थिक संकट को रोकने के लिए, यानी इकॉनमी से लड़ने के लिए केंद्र सरकार ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ने कितने लाख रुपए, कितने लाख करोड़ रुपए तक का कर्ज लेने का अनुमान जारी किया है। मतलब कोविड नाइन्टीन की वजह से जो इकॉनमी है उसको रोकने के लिए, इकॉनमी जो बड़ी प्रॉब्लम आई हमारे कंट्री में, ठीक है ना, आर्थिक पार्ट पे, उसको रोकने के लिए केंद्र सरकार ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कितने लाख करोड़ रुपए लोन लेने का एक अनुमान जारी किया है, ठीक है। तो आंसर है आपका बारह लाख करोड़ रुपए, ट्वेल्व लाख करोड़ रुपए, ट्वेल्व लाख करोड़ रुपए लोन लेने का अनुमान जारी किया है। किसकी वजह से? कोविड नाइन्टीन की वजह से। क्यों कर, क्या करने के लिए? इकॉनमी जो क्राइसिस है उसको बूस्टअप करने के लिए जो है बारह लाख करोड़ रुपए लोन लेने की बात की है। अब मैं आपको यहाँ से एक चीज़ बता दूँ, देखिए जो बजट बना था हमारा, ये फाइनेंशियल ईयर चल रहा है दो हज़ार बीस इक्कीस, दो हज़ार बीस इक्कीस का अनुमान है, बता रहा हूँ आपको मैं। तो इसमें जो बजट बना था तो इसमें सरकार क्या करती है, पहले से चीज़ें प्रेडिक्ट कर लेती है, अनुमान लगा लेती है कि इतना हम बोरो कर सकते हैं, इतना लोन ले सकते हैं, है ना, एक अनुमान लगाती है सरकार कि इतना हम लोन लेंगे, ठीक है। चूँकि बजट जो बनता है वो तो एस्टिमेटेड ही होता है ना, इनकम और एक्स मैंने पढ़ाया है इस प्लेटफॉर्म पे, बजट का मैंने क्लास लिया है, तो जिन लोगों ने बजट का सेशन ना देखा हो वो प्लीज़ जाके देख लें, बहुत बढ़िया समझ में आ जाएगा आप लोगों को बजट के पार्ट में। तो बजट जो होता है वो आय और व्यय का क्या होता है, एक अनुमानित लेखा जोखा होता है, ठीक है। तो अनुमानित ही बजट अनुमानित बनता है, एग्जैक्ट तो बनता नहीं है। तो यहाँ पर जो 2020-21 के लिए कितना रखा गया था अनुमान लोन लेने का, तो 7.8 लाख करोड़ रुपए, इसको नोट कर लीजिएगा, सेवन पॉइंट एट लाख करोड़ रुपए, ठीक है ना। ये ये अनुमान रखा गया था कि इस वित्तीय वर्ष 2020-21 में इतना बोरो करेगा गवर्नमेंट, ठीक है। लेकिन अब कितना जा रहा है, बारह लाख करोड़ रुपए। मतलब इसका मतलब साफ है कि चार, फोर पॉइंट टू लाख करोड़ रुपए एक्स्ट्रा जा रहा है। फोर पॉइंट टू लाख करोड़ रुपए कितना क्या जा रहा है, फोर पॉइंट टू लाख करोड़ रुपए एक्स्ट्रा जा रहा है, ठीक है। तो जब एक्स्ट्रा जा रहा है तो इससे क्या होगा, इससे घाटा होगा। तो घाटा इसे जो ये एग्जैक्टली होता है इसे बोलते हैं फिस्कल डेफिसिट, राजकोषीय घाटा। ये मैंने डिफाइन किया है अपने बजट वाले क्लास में, तो एक बार उसको आप जरूर देख लीजिएगा क्या होता है। फिलहाल मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि 2020-21 में सरकार ने अनुमान लगाया था कि हम जो लोन लेंगे, बोरो करेंगे, ठीक है, डेवलपमेंट के लिए गवर्नमेंट लोन लेती है, मार्केट से लोन लेती है, आरबीआई से लोन लेती है, फॉरेन लोन लेती है, विदेशों से ऋण लेती है, ठीक है, वर्ल्ड बैंक से, आईएमएफ से, है ना, ये चीज़। तो 7.8 लाख करोड़ रुपए, करोड़ रुपए रखा था टारगेट, बट कितना गया, 12 लाख करोड़ रुपए, यानी एक्स्ट्रा कितना गया, 4.2 लाख करोड़ रुपए। तो ये घाटा हो जाएगा, ठीक है। चलिए फिलहाल तो आगे की बात करें हम लोग, तो एग्जाम में क्वेश्चन अगर बने यहाँ पे तो आप इसका आंसर हो जाएगा 12 लाख करोड़ रुपए, जान लीजिएगा आप। चूँकि इसलिए इंपॉर्टेंट है ये, ये एक साल का हो गया है ना पूरा, चूँकि फाइनेंशियल ईयर जो होता है 20-21, अब फाइनेंशियल ईयर का बजट बना है इतना, तो अब ये चूँकि जितने भी अब कोई भी एग्ज़ाम जब तक नया बजट नहीं आएगा जब तक, तो अगर कोई भी एग्ज़ाम होता है तो इसी बजट से क्वेश्चन बनता है जो बजट 20-21 का बना हुआ है, तो इसलिए बजट इसलिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट है कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए लिंक रोड धारचूला से लिपुलेख किस राज्य में स्थित है, जिसका उद्घाटन रक्षा मंत्री ने 8 मई को किया है। देखिए यहाँ से नंबर ऑफ क्वेश्चंस बन सकते हैं। जैसे क्वेश्चन ये बन सकता है कि हाल ही में कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए लिंक रोड धारचूला से लिप, लिपुलेख क्या किया गया, उद्घाटन किया गया। तो उद्घाटन किसने किया, तो अब वहाँ पे वित्त मंत्री ने किया या गृह मंत्री ने किया या प्रधानमंत्री जी ने किया, रक्षा मंत्री जी ने किया, नाम पूछ लेगा कि अमित शाह जी ने किया, राजनाथ सिंह जी ने किया या जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया। तो फिलहाल इसका आंसर रक्षा मंत्री की बात कर रहा है, तो मिस्टर राजनाथ सिंह जी हमारे कौन है, डिफेंस मिनिस्टर हैं, तो मिस्टर राजनाथ सिंह की बात कर रहा है, ठीक है। उन्होंने क्या किया, उद्घाटन किया। अब क्वेश्चन ये बन रहा है कि ये कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए लिंक रोड जो का उद्घाटन किया गया है वो किस राज्य में किया गया, वो किस राज्य में स्थित है, तो आंसर उत्तराखंड में स्थित है। कहाँ स्थित है, उत्तराखंड में। तो इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट भी आप नोट कर लीजिएगा। जैसे क्वेश्चन ये बनता है कि जो पहली बात जान लीजिए, अब डिफेंस मिनिस्टर हमारे जो हैं मिस्टर राजनाथ सिंह, राजनाथ सिंह ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इसका उद्घाटन किया है। मतलब वहाँ पे जाके नहीं किया, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए किया है, ठीक है। और क्वेश्चन ये बनेगा किस कितने किलोमीटर लंबी सड़क है जिसका उद्घाटन किया गया है, तो इस सब इंपॉर्टेंट फैक्ट्स इसको अच्छे से नोट कर लीजिएगा। कितने लंबी, यानी कि जो रोड लिंक रोड बन रहा है ये कितने लंबे, कितने किलोमीटर है लंबी, लंबाई क्या है, तो 80 किलोमीटर इसकी लंबाई है, 80 किलोमीटर जो नई सड़क बनी है। इसका एग्जैक्टली जो लंबाई है वो कितना, अस्सी किलोमीटर। और इससे कैलाश मानसरोवर यात्रा आसान होगी, जान लीजिएगा। जो ये लिंक रोड बन रहा है इससे क्या होगा, कैलाश मानसरोवर यात्रा जो है वो आसान होगी, यानी कि जो श्रद्धालु हैं वो तीन सप्ताह की यात्रा एक हफ्ते में पूरी कर सकते हैं। पहले क्या था कि पहले जो श्रद्धालु कैलाश मानसरोवर की यात्रा करते थे तीन सप्ताह लगता था, तीन सप्ताह थ्री वीक लगता था। तो अब क्या है कि वो एक हफ्ते में यानी कि वन वीक में ही पूरा कर सकते हैं। इस रोड के बनने की वजह से जान लीजिए इतना आसान होगा जो लिंक रोड बन रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें, एक चीज़ और जान लीजिएगा कि इसका निर्माण कौन कर रहा है, इस इस रोड का निर्माण कौन कर रहा है। लिंक रोड जो बन रहा है कि धारचूला से लिपुलेख, तो इसका निर्माण कर रहा है बी आर ओ, नोट कर लीजिएगा बी आर ओ, इसको बोलते हैं border road organisation, border road organisation Hindi में लिख लीजिएगा। आ, इसका निर्माण किसने किया है, सीमा सड़क संगठन ने किया है, तो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने किया है, ठीक है। किस लिंक रोड का निर्माण, धारचूला से लिपुलेख। इससे क्या होगा, इससे कैलाश मानसरोवर की यात्रा आसान होगी और जो, जो श्रद्धालु हैं जो विजिट करते हैं, जो जाते हैं कैलाश मानसरोवर, उनका क्या होगा कि तीन सप्ताह की जगह एक सप्ताह ही लगेगा, ए वन वीक ही लगेगा क्या यात्रा करने में, ठीक है, ये समझ लीजिए आप। और ये नेपाल, ये एग्जैक्टली इसके बारे में और एक चीज़ जान लीजिएगा कि हालांकि नेपाल ने इस रोड पर आपत्ति जताई है और कहा है कि इसका कुछ हिस्सा नेपाल की सीमा के अंदर से होकर जाता है जिससे भारत ने कब्जा किया हुआ है, ठीक है। नेपाल ने इस पर आपत्ति भी जताई है और भारत ने फिर इसको जवाब भी दिया है, मैं आगे बात करूँगा इसके बारे में, जान लीजिएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स निकल के यहाँ पे क्या आ रहा है, हाँ देखो क्वेश्चन नेक्स्ट मैंने फ्रेम किया, नेपाल ने उत्तराखंड में नवनिर्मित किस रोड पर आपत्ति जताई है। देखिए क्वेश्चन आ गया ना, और कहा है कि रोड का कुछ हिस्सा उसके क्षेत्र में, क्षेत्र से गुजरता है, तो भी मैंने बताया आपको धारचूला लिपुलेखा पास लिंक रोड है ये, है ना, नोट कर लीजिएगा इसको, जो अभी मैंने पीछे वाला क्वेश्चन आपका है ये एग्जैक्टली, ठीक है ना, धारचूला से लिपुलेख, तो यहाँ पे वही आपका है कि धारचूला से लिपुलेखा पास लिंक रोड है, ये कहाँ, नेपाल ने इस पर आपत्ति जताई है, ठीक है। कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने पान मसाले के ग्यारह ब्रांडों पर एक साल का प्रतिबंध लगा दिया है। ओह my God, ये क्या कर दिया है। तो खैर कोरोना वायरस से बचने के लिए <laughs> ठीक है, बहुत लोगों के लिए प्रॉब्लम है, अपने बहुत लोगों के लिए बोल रहा था, खैर ऐसा होना चाहिए, भगवान करे ये पूरी तरह से प्रतिबंध लग, प्रतिबंधित हो जाए, ठीक है। चलिए, हाल ही में किस राज्य सरकार ने पान मसाला के ग्यारह ब्रांडों पर एक साल का प्रतिबंध लगा दिया है? तो इसका आंसर होगा झारखंड सरकार ने। झारखंड सरकार ने क्या कर दिया है, पूरी तरह से कोरोना वायरस की वजह से किया है कि ग्यारह ब्रांडों पर एक साल का प्रतिबंध लगा दिया है पान मसाला। झारखंड की बात कर लें तो मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू, राजधानी रांची, और गठन कब हुआ था पंद्रह नवंबर दो हज़ार को, ये अलग हुआ था किससे, बिहार से, ठीक है। और इसे ही कहते हैं क्या, the land of forest, Jharkhand को ही कहते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हमारे सामने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्षा मंत्रालय ने सैंतीस एयरफील्ड को आधुनिक बनाने के लिए किस कंपनी के साथ 1200 करोड़ रुपए का समझौता किया है? देखिए जो एक क्वेश्चन फ्रेम होता है ना, यहाँ से नंबर ऑफ क्वेश्चन बन सकते हैं कि हाल ही में रक्षा मंत्रालय ने सैंतीस एयरफील्ड को आधुनिक बनाने के लिए कंपनी का नाम दे देगा कि टा, टाटा पावर के साथ समझौता किया, कितने का किया है, तो आंसर 1200 करोड़ का किया है। या 1200 करोड़ का समझौता किसके साथ किया है, तो आंसर टाटा पावर एसईडी के साथ किया है। टाटा पावर एसईडी के साथ किया है, क्या एक समझौता किया है किसने, रक्षा मंत्रालय ने, ठीक है। तो अब यहाँ पे जान लीजिए कि लगभग 1200 करोड़ की परियोजना है और ये रक्षा रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने 1200 करोड़ रुपए की यह मंजूरी 8 मई 2020 को दी है। किसने दी है? रक्षा मंत्री, हालांकि लिखा है रक्षा मंत्रालय की बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो रक्षा मंत्री कौन, मिस्टर राजनाथ सिंह जी ने ये दिया है, ठीक है। इस परियोजना की जो का जो लाभ होगा, फायदा होगा, वह तीनों सेनाओं को होगा। तीनों सेनाओं यानी कि आर्मी, नेवी और एयरफोर्स, तीनों सेनाओं को होगा इस परियोजना का जो लाभ होगा, फायदा होगा, ठीक है। तो फिलहाल इंपॉर्टेंट ये है रक्षा मंत्रालय की बात कर रहा है, देखो रक्षा डिफेंस मिनिस्ट्री की बात कर रहा है तो सीधी सी बात है कि आर्मी और नेवी और एयरफोर्स तीनों यहाँ पे आ जाएंगे। तो सैंतीस एयरफील्ड को आधुनिक बनाने के लिए किस कंपनी के साथ बारह सौ करोड़ रुपए का समझौता किया, तो आंसर टाटा पावर एसईडी किया, ठीक है। फायदा किसको होगा? तीनों सेनाओं को होगा फायदा इससे। चलिए नेक्स्ट है, कर्नाटक सरकार ने लॉकडाउन में बंद प्रभावित सेक्टरों के लिए कितने करोड़ रुपए राहत पैकेज की घोषणा की है? लेकिन जो इफेक्टिव कह सकते हो सेक्टर्स हैं उनके लिए कर्नाटक सरकार ने कितने लाख आ, कितने करोड़ रुपए राहत पैकेज की बात की है, तो आंसर है सोलह सौ दस करोड़। आंसर है सोलह सौ दस करोड़, आंसर सी सही है, ठीक है ना। सोलह सौ दस करोड़ रुपए का मुआवजा लाभ उन लोगों के लिए है जो पच्चीस मार्च से बंद होने की वजह से संकट में है। किसने किया है? कर्नाटका सरकार ने किया है। इसके कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आप अप एंड डाउन कर लीजिएगा। इसमें किसान, सब्जियां, फूल, फल उत्पाद, धोबी, नाई, ऑटो रिक्शा और टैक्सी ड्राइवर शामिल हैं, ठीक है। ये वे सेक्टर हैं जिन्हें लंबे समय तक बंद रहने की वजह से भारी नुकसान हो रहा है। येदियुरप्पा, बी एस येदियुरप्पा वहाँ के कौन है? मुख्यमंत्री हैं, नोट कर लीजिएगा। वहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? B S Yediyurappa, B S Yediyurappa वहाँ के मुख्यमंत्री हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वहाँ का कर्नाटक की बात करें तो वहाँ के वहाँ का कैपिटल क्या है, तो सबको पता है कि बेंगलुरु है, ठीक है। नेक्स्ट है विश्व पक्षी विश्व प्रवासी पक्षी दिवस, वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे कब मनाया जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका, ये कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो आंसर नौ मई को किया जाता है, नाइन्थ ऑफ मई को। वैसे तो एक साल में दो बार किया जाता है ये, एक अक्टूबर के अक्टूबर का जो सेकंड सैटरडे होता है और जो मई का सेकंड सैटरडे होता है उस दिन किया जाता है, ये सेलिब्रेट किया जाता है। हर साल नौ मई को दुनिया भर में world migratory day bird day यानी विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया जाता है। इस दिन को मनाए जाने का जो उद्देश्य है प्रवासी पक्षियों के बारे में जागरूकता बढ़ाना है, जो प्रवासी पक्षी हैं उनके बारे में अवेयरनेस फैलाना है, इस डे को सेलिब्रेट किया जाता है। इस साल विश्व प्रवासी पक्षी दिवस दो हज़ार बीस का विषय, इसका थीम क्या है, विषय क्या है, bird connect our world, birds connect our world, याद कर लीजिएगा, बर्ड्स कनेक्ट our world क्या है, थीम है इस बार का, ठीक है।
नेक्स्ट है, पंडाडा कुटप्पा का सात मई को निधन हो गया, वो किस लिए जाने जाते थे? पंडाडा कुटप्पा तो <laughs> कटप्पा नहीं है, ध्यान दीजिएगा, पंडाडा कुटप्पा है। तो ये फैमिली हॉकी टूर्नामेंट के लिए जाने जाते थे, फैमिली हॉकी टूर्नामेंट, ठीक है। आपका आंसर इसका हो जाएगा फैमिली हॉकी टूर्नामेंट, सही ऑप्शन सही हो जाएगा फैमिली हॉकी टूर्नामेंट। देखिए यहाँ पे कुछ लिखा है मैंने important facts. Kodava family hockey tournament के संस्थापक पंडाडा कुटप्पा का सात मई को निधन हो गया। उन्नीस सौ सत्तानवे में ओलंपिक खेलों की तर्ज पर पहला टूर्नामेंट आयोजित किया जा किया था जो अब तक जारी है। यानी कि 1997 में ओलंपिक खेलों की तर्ज पर इन्होंने पहला टूर्नामेंट जो है आयोजित किया था, इसका नाम है फैमिली हॉकी टूर्नामेंट और जो अब तक जारी है। कौन थे वो? पंडाडा कुटप्पा, ठीक है, कटप्पा नहीं है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है नाइन्थ नंबर, वैन के आकार खतरनाक एस्ट्रॉइड पृथ्वी के बेहद पास 8310 मील की दूरी से 6 मई 2020 को गुजरा। एस्ट्रॉइड का नाम बताइए, उस एस्ट्रॉइड का नाम बताइए जो पृथ्वी से 8310 किलोमीटर की दूरी से 6 मई को गुजरा है। तो इसका आंसर वही, अच्छा वही है क्या जो पृथ्वी पर आ रहा टकराने वाला था, है? <laughs> चलिए खैर, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा एस्ट्रॉइड 2020 जे जे, ये नाम है एस्ट्रॉइड 2020 जे जे, एस्ट्रॉइड 2020 जे जे नाम है, ठीक है। अब जान लीजिएगा इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। यह एस्ट्रॉइड पृथ्वी से 8310 मील, मील की दूरी से होकर निकल गया, जो कि चंद्रमा की कुल दूरी का करीब तीन प्रतिशत है, थ्री परसेंट है। अंतरिक्ष में चक्कर लगा रहे इस एस्ट्रॉयड का नाम 2020 जे जे है। यह अपने छोटे आकार की वजह से टेलीस्कोप की पकड़ में नहीं आया। हालांकि जब यह सीधे पृथ्वी के ऊपर आया तब वैज्ञानिकों को इसके बारे में पता चला। इस एस्ट्रॉयड का छोटा आकार होने की वजह से वैज्ञानिक धोखा खा गए। इससे पहले पिछले दिनों एस्ट्रॉयड 1998 ओ आर टू पृथ्वी के करीब तिरसठ लाख किलोमीटर की दूरी से, यानी बात करें तो उन्नीस हज़ार किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से निकल गया था। अमेरिका की स्पेस एजेंसी नासा के मुताबिक ऐसे करीब 22 एस्ट्रॉयड, यानी उल्कापिंड बोलते हैं ना, एस्ट्रॉयड्स, उल्कापिंड्स हैं जो आने वाले समय में धरती पर आ सकते हैं। कितने हैं? 22 हैं। किसके अकॉर्डिंग? नासा के अकॉर्डिंग, ठीक है ना। ऐसे 22 उल्कापिंड हैं, 22 एस्ट्रॉयड हैं जो पृथ्वी पर आ सकते हैं। फिलहाल चलिए आगे बात करते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट न्यूज़ निकल के आ रहा है, महाराणा प्रताप की जयंती कब मनाई गई? तो इसका आंसर सबको पता होगा, नाइन्थ ऑफ मई को मनाई गई। सभी लोगों ने फेसबुक पे पोस्ट किया और अपना स्टेटस लगाया। महाराणा प्रताप की चार सौ अस्सीवीं जयंती मनाई गई। ये चार सौ अस्सीवीं जयंती थी, नोट कर लीजिएगा, 480 नंबर की जयंती थी ये, ठीक है। उनका जन्म 9 मई को, उनका जो जन्म है नौ मई को 1540 में हुआ था। महाराणा प्रताप के नाम से प्रसिद्ध प्रताप सिंह का जन्म मेवाड़ के राजा उदय सिंह द्वितीय और रानी जयवंता बाई के यहाँ हुआ था। मैंने फैक्ट यहाँ लिखा हुआ है। राजा राज्याभिषेक के तुरंत बाद मुगल सम्राट अकबर के खिलाफ युद्ध लड़ने के लिए जाना पड़ा था महाराणा प्रताप सिंह जी को।
और 18 जून 1576 को हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था। उनकी वीरता काफ़ी चर्चित है, जानते हैं सब लोग इसके बारे में, बताने की आवश्यकता है नहीं। तो 18 जून 1576 को हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था, ठीक है। चलिए फिलहाल आज के पार्ट पे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो मैंने था वो फ्रेम किया था, हमने डिस्कस किया। सब्सक्राइब कर लीजिए, like share bell icon press कर दीजिए ताकि आ, मुझे मोटिवेशन मिलता रहे और ऐसे सेशन में यहाँ पे प्रोवाइड करता रहूँ इस प्लेटफॉर्म पे, ठीक है। कुछ गले में प्रॉब्लम है, इस वजह से सेशन दो दिन से ला नहीं पाया और आज भी थोड़ी प्रॉब्लम है जिस वजह से बोलने में दिक्कत हो रही है। फिलहाल मैंने आ, ये फ्रेम किया था, मुझे था कि आज मैं डिस्कस करूँगा, चूँकि दो तीन दिन हो गया था तो होता है कि आ, मुझे डिस्कस करना है, मुझे करना है, ठीक है। तो चलिए फ़िलहाल बात करेंगे नेक्स्ट सेशन में, मुलाकात करेंगे आप लोगों से। आज के लिए इतना ही, Thank You सो मच, धन्यवाद।